अगर आपको अपने फिल्ड का बाप बनना है जो आप काम कर रहे हो उसमें चीता बनना है तो मैं लेकर आया हो research और सबूत के साथ में कि क्या वाकी में जिस काम से आपको प्यार है वही करना चाहिए सब को छोड़ कर गए या फिर दूसरे काम भी करने चाहिए अपने passion को follow कैसे करें वो काम कैसे करें जिससे आपको बहुत प्यार है उसके ओपर में वीडियो लेकर रहे हो ना केवल जोशिला motivation है ये ना केवल बाते है बलकि जिन्दगी भर काम आने वाले और दिमाग के ताले खोल देने वाले logics बताऊगा मैं इस वीडियो के end होते होत ब्यूरो की एक research के according आर्ट स्कूल के graduates यानि की जो performing artist जैसे कि singing, dancing, painting जैसे फिल्ड में courses जो भी कर रहे है आर्ट सिखने वाले लोग, कला सिखने वाले लोग, courses करने के बाद केवल 10% ही real artist बन पा रहे है उससे कमा पा रहे है या full time अपना passion follow कर पा रहे है उससे खर्चा चला पा रहे है घर चला पा रहे है जो course में पैसा लगया है उसे वसूल कर पा रहे है बाकी के 90% को अपने bills पे करने के लिए खर्चे चलानी के लिए दूसरी नौकरी करने पड़ रहे है जो पसंद नहीं है वो अपने passion से नहीं कमा पा रहे है और उनका art उनकी hobby बनके रहे गई 90% लोग अपने passion को profession बनाई नहीं पा रहे है side में अलग नौकरी उनको करने पड़ रहे है यह research है हम कई बार बोलती है ना कि do what you love यानि वो काम करो जिससे आपको प्यार है या अपने passion को follow करो कुछ भी हो जाए passion को follow करो पाकिसारी काम आप छोड़ दो यह बात मैंने भी अ से प्यार है यह line जो है ना यह sugar की तरह काम करती है पर अगर sugar जादा हो जाती है तो भी दिक्कत हो जाती है कभी कभी कुछ मीटा होता है तो ठीक है कुछ मीटा हो जाए तो ठीक है पर हर वक्त मीटा ही हो रहा है तो क्या होता है जो बचपर में दिक्कत होती थी वह हो सकता ह या फिर जादा सुगर की वज़े से आपको दिक्कत है हो सकती है सुगाइस मैं बताओगा do what you love यानि कि वो काम करो जिससे आपको प्यार है बाकी के सारे काम आप छोड़ दो वो ही काम करो जिससे आपको प्यार है ये बात आपको कितनी संभल कर फॉलो करनी होती है कैसे आपको संभल कर मोटिविशन को यूज करना होता है कैसे ये सुगर अच्छी लगती है लेकिन बात में जादा हो जाए तो दिक्कत होती है शुरू में जो रिसर्च मैंने बताया थी कि 90% लोग अपने पैशन से कमा नहीं पा रहे है कोई सिंगें या डांसिंग सीख रहा है तो साथ में उसको कोई और जॉब करनी पड़ रही है घर चलाने के लिए तो क्या ये गलत है क्योंकि do what you love तो कहता है कि सिर्फ वह करो जो आपको अच्छा लगता है बागी कि सारा आप साइड में रग दो लेकिन अगर आप family चला रहे हो तो आपको पैसे भी चाहिए अगर आप बड़े हो या फिर आपको अपने fees पे करने के लिए पैसे चाहिए जो आप course कर रहे हो जो भी सीख रहे हो देखो do what you love तक हमने सीखा है लेकिन एक online आपने सुनी हुई होगी जो कि है love what you do पूरा क्या है do what you love and love what you do अगर आप side में कोई काम कर रहे हो जिससे आप कमाने के बाद में उस पैसे को अपने passion में लगा रहे हो जिस काम में आपको मज़ा आता है उसमें आप पैसा लगा रहे हो तो इसको smartly passion को follow करना कहते है मतलब अभी के लिए passion से आपकी income नहीं हो रही है जिस काम से प्यार है उसे income नहीं हो रही है जब तक आपका art masterpiece level का नहीं हो जाता है यानि जब तक आपकी art एकदम जबर्दस तरीके से polish नहीं हो जाती तब तक आपको बहुत बड़े-बड़े action नहीं लेने है आपको अपनी जिन्दगी में jazz की तरह खिलना है जोश में कुछ भी आप चला रहे हो उनकी कहान ही पढ़ते है, motivate होते है बट actual में उस इंसान ने अपनी job तब छोड़ी या फिर पड़ाई तब छोड़ी होगी अगर आप धंक से पड़ोगे तो आपको यह मिलेगा कि उस बंद्धे ने सब कुछ छोड़के अपने passion को तब follow किया जब वहाँ से या तो पैसा आना start हो गया या उसकी art बहुत ज़़ा पॉलिश हो गई कि अब तो यह सिधा market में उत्रता ही कमाएगा इसको को दिक्कत नहीं होनी है Mark Zuckerberg, Bill Gates, Steve Jobs ऐसे कई लोगों के बारे में आपने सुना होगा तब तक आपको जोश में बाजी ने खिल लिया जोश में खेला गया ताश के खेल में आप हाड जाओगे आपको emotional ही नहीं आपको logically खेलना है अगर आप logically खेलोगे तो आप जीवन के हर तरह की हालात को फार सकते हो आप हर चीज़ से निकल सकते हो आप कुछ भी कर सकते हो अब इसका solution एक line में बोलो तो क्या है mantra क्या है love what you have to do but also have what you have to do कुछ है जो करना पड़ेगा आपको पसंद नहीं है लेकिन एक बार ही करना पड़ेगा very deep है point number one कहता है कि जोश में आपको fast लेने लेने ऐसा बहुत सारे examples है ऐसे बहुत लोग और successful लोग examples है जो भी मैं आपको देने वाला हूँ जुन्होंने दो काम करे balance बना की करा उन्होंने पहले कोई काम करा band बहुत सक्सेफिल हो गया नवासी दिन सिदिकी ने as a security guard काम किया था अक्षे कुमा ने as a chef and waiter का काम किया था बैंकोक में अक्टर दिवानन ने as a sensor office में clerk का काम किया था ग्रेट एक्टर बोमन इरानी ने मुंबई की ताज होटल में as a waiter काम किया था आईश्मांग खुराना ने actor बनने से पहले रेडियो चौकी और वीडियो चौकी का काम किया था यह सारे examples यह बताता है कि balance जो है वो possible हो सकता है अगर आप बनाती हो ता अच्छे से smartly point number 3 arrogance of passion यह बड़ा interesting है बहुत सारे लोग इस गमंड में जीते है कि मैं अपने काम में bashed हूँ तो शायद मुझे वही काम करना चाहिए उसे niche से related जो चीज है वही करने चाहिए बाकी पर focus मुझे नहीं करना चाहिए कोई जरूत नहीं यह करने की यहाँ इस सोच के कारण भी उस बंदे की success सफर हो सकती है दिक्कत में आ सकता है इस पेसली initial stage पे जब वो होता है जब वो बड़ा नहीं बना है successful नहीं हो है तब उस वक्त यह नहीं करना चाहिए कि यह तो मेरा काम है यह वाला मेरा काम नहीं है तो मैं नहीं गरूगा उसको यह मेरा ego है तो यह ego नेचे गिरा सकता है for example एक singer को हो सकता है कि शुरुआत में software सेखना पड़े, जिससे सब कुछ record वगएरा ही, सब कुछ होता है, एक entrepreneur को accountant से सीखनी पड़ सकती है, finance management के उपर ध्यान देना पड़ सकता है, एक motivation speaker को शुरुआत में हो सकता है, कि video editing सीखनी पड़ सकती है, YouTube की दुनिया को सीखनी पड़ marketing, SEO ये सब सीखना पड़े, ताकि हो sales ला सके, उसके बाद में बंदे बाद में हायर कर सके, मैंने काफी ऐसे film के directors देखे है, जिनको video editing नहीं पसंद लेकि उनको करनी पड़ रही है, क्योंकि editor को हायर करने का budget नहीं था, तो पहले करना पड़ा, सीखना पड़ा सब कुछ, बैन उसके बाद में editors higher हो गए, जब काम बढ़ा हो गया, मुझे भी video editing इतनी पसंद नहीं है, लेकिन इतनी पसंद नहीं है, तो मुझे भी सीखनी पड़ी, खुद करनी पड़ी, उसके बाद में मैंने team बनाई, अब इसमें एक golden चीच छुपी हुई है, जो मैं अपने experience से सीखे है, जो पता नहीं कितने माईनों लगती थे सीखने में ढ़ंग से, लेकिन उसमें काम करा है, तो उसके बाद में होता यह है कि जब आप उसके लिए बंदा hire करते हो, तब आप जो hiring करते हो, वो आप बहुत अच्छी करते हो, तब आपको काम की समाज होती है, कोई सारे काम वो खुद भी कर सकता है, वो खुद भी करना चानता है, लेकिन वो खुद इसलिए नहीं कर रहा है, क्योंकि उसके पास वक्त नहीं है, वो किवल वक्त बचाने के लिए ऐसा कर रहा है, ना कि इसलिए कि उसको करना आता नहीं है, तो नमर थी कहता है कि आपको वो क कर रहा हो जो मुझे पसंद है हर जौब में कम से कम एक element चाहे वो छोटा हो सकता है लेकिर एक element तो ऐसा होता ही है जो आपको पसंद नहीं है and you hate it but आपको करना होगा क्योंकि उसके करने की ही वज़े से आपको जो काम पसंद है उसमें help हो रही है मैं पसंद तब भी आपको करना होगा because the rest of it you love doing वाकी के चीज़ आपकी जो है वो आपको पसंद है एक सर्वे में ऐसा भी देखा गया जिसे चानकर मैं खुद वाकी में बहुत हैरान हुआ ये पढ़कर के ये चानकर के कि 10 से 15 सालों तक अपने passion को passionately follow करने के बाद भी लोग उससे बोर हो गए और उन्होंने कोई और path choose कर लिया रास्ता ही बदल दी उन्होंने so don't completely depend on what you love so आपको पसंद है उस पे पूरा depend मत हो जाओ of course you should follow your passion करो passion को follow but also have plan B आपका plan B भी होना चाहिए एक नई theory के मताबिक ये 100% search नहीं है ये बस एक theory है कि happiness और passion follow करने में कोई direct connection नहीं है यानि कि आप passion follow करने के बाद भी खुश रहोगे इसकी को guarantee नहीं है कोई ज़रूरी नहीं है वो इंसान भी खुश रह सकता है जो वो काम कर रहा है जिसमें उसको खुश ही नहीं है से ज्यादा in general society की बारे में सोचना पड़ेगा सोचो society हमारा देश हमारे state या जहाँ आप रहते हो उसके आसपास के लोग कौन सी problem को face कर रहे है society की problem कौन सी है जो आप solve कर सकते हो जिसमें आप अपना career भी बना सकते हो जिसमें ना केवल financial growth का scope है बलकि लोगों की help करकी आपको एक सुकून भी हासिल होगा आपको अच्छा भी लगेगा आपकी जिन्दगी में शान्ती होगी award winning great work study से पता लगा है कि 88% उन project से reward जीता जो projects शुरू हुए थे employees के पोचे जाने से कि हम इस society में ऐसा क्या कर सकते है कि जिससे दोसरों के life में changes है हम दोसरों के जिन्दगी में क्या बदलाव ला सकते है ऐसा employees के पोची जाने के बाद में जो काम किया गया वो project ने जागा reward जीता मतलब जब आप यह realize करते हो आपको यह महसूस होता है कि आपके काम की वज़ज़ से समाच के लोगों के life में क्या फरक आ रहा है आपके colleagues पर क्या impact पढ़ रहा है हो सकता है आपको personally वो काम पसंद ना हो पर फिर भी आपको उसका impact जो है न वो आपको उस job को करने के लिए attract करेगा आपको तब भी मज़ा आएगा तो यह research कहती है कि आपको अपने काम से कितनी मौहपत है उस काम की वज़ज़ से लोगों के life में क्या help हो रही है समझ रहे हैं जो बाते आपको लगती थी उससे कितनी अलग बाते research से निकल कर गाई है अगर आपको इस वीडियो का next part चाहिए जो कि मैं कुछी दिनों में बना करके upload कर दूगा अगर आप लोग support दिखाओगे इस वीडियो पर अगर आप इस वीडियो पर like करते हो और आप comment में अपना feedback देती हो और तीसरा आप इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों के साथ में share करते हो like, comment, share करके आप support कर सकते हो guys ऐसा content आप बहुत कम जगह देखोगे मैं जो वीडियो साब के लिए लेकर के आता हो उसमें बड़ी बैनत लगती है आप thanks केने के लिए मेरे काम को आगे तब पहुचा सकते हो इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों के साथ में share करो ये वीडियो इतनी share होनी चाहिए कि इस दुनिया के आखरी इंसान तक ये बाते पहुच जानी चाहिए इस वीडियो के पार्ट टू की excitement आपको दिखा नहीं है तो आप like कर सकते हो, comment कर सकते हो, share कर सकते हो again मैं बोल रहाए मुझे लगेगा कि आवाकी में excitement आपकी है तो मैं पार्ट टू पे बहुत जादा मैनद करूगा और publish करूगा इसी चैनल पर तब तक के लिए आप मेने चैनल को विजिट करके आप आखे की वीडियोस देख सकते हो अगर आप से कोई वीडियो मिस हुई है चैनल को विजिट करके देखो, मिलते हैं अगली वीडियो में wish all the very best, मैं शकील कुलमेता से आपके सपनों को सपोर्ट करता हो